इलेक्ट्रिसिटी से आप क्या समझते हैं इलेक्ट्रिसिटी इस फ्लो ओफ चार्ज बिद रिस्पेक्ट टु टाइम कि किसी टाइम इंटेर्वल में कितना चार्ज फ्लो हो जा रहा है उसे हम इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं अब इलेक्ट्रिसिटी के युनिट्स क्या होते हैं electricity के units ampere होते हैं जो scientist Andre Mary ampere के नाम पे units का नाम पड़ा है electricity को i यानि current को i से denote करते हैं और इसका formula i is equal to q upon t रहता है जहां क्यों जो है q जो है that is charge and t is the time now how can we measure electricity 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 को हम एक instrument है जिसे emitter कहते हैं उसके द्वारा हम इसे measure कर सकते हैं और electricity के flow होने में continuous and closed path चाहिए होता है जिसे electric circuit कहते हैं that should be continuous and closed कि सहीं बिल्कुल बंद होना चाहिए जैसे बायर है अगर कहीं इसे कड़ जाती है तो electricity का पूलो समभने हो क्योंकि चार्ज उस टाइम पे फ्लो नहीं हो पाएगा कुछ रिर चाहिए जज हो मैं खचकु कर मि घजा रहाहिए ज्स celebrity हुई